चालाक चित्रकार। एक गाँव में रविचंद्र नाम का आदमी रहता था। उसे चित्रकारी से बहुत लगाव था। वो लाखों करोड़ों रुपए डालकर चित्र खरीदता था और अपने घर की दीवारों पर सजाता था और उन्हें देखकर खुश होता था। लेकिन उसे चित्र बनाना नहीं आता था। वो चित्र बनाना सीखना चाहता था, पर किसी ने उसे सही तरीके से सिखाया ही नहीं और ऊपर से उसे कहते थे कि चित्र बनाना एक कला है और वो हर किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन रविचंद्र का पेंटिंग पर लगाव कम नहीं हो रहा था। वो अपने घर में चार चित्रकारों को चित्र बनाने के लिए रखता है। वो चारों भी पेंटिंग ठीक तरह से नहीं करते थे। चंद्र अपना पेंटिंग बनाने को कहता, वो अमिताभ का चित्र बनाते। एक दिन रविचंद्र के घर में चोर आता है और उन चारों चित्रकारों में से एक चित्रकार उस चोर को देख लेता है। अगले दिन रविचंद्र पुलिस को कंप्लेंट देता है। पुलिस घर आती है। क्या किसी ने चोर को देखा है? हाँ सर, मैंने देखा है। तो ठीक है, तुम पेंटर हो ना? तो चोर का चित्र बनाकर दिखाओ। जी जरूर। चित्रकार चोर का चित्र बनाना शुरू करता है। अंत में वो चित्र अमिताभ का चित्र बनता है। हे, क्या है ये? हमने तुम्हें चोर का चित्र बनाने को कहा था, तुमने अमिताभ का चित्र बना दिया। मजाक कर रहे हो क्या? नहीं सर, मुझे यही चित्र बनाना आता है। ठीक है, अगर तुमको लाठी का स्वाद चखाऊँगा तो चित्र अपने आप उभर कर आएगा। नहीं सर, मैं फिर से कोशिश करता हूं सर। ये कहकर वो फिर से चित्र बनाना शुरू करता है। इस बार शाहरुख खान का चित्र बनता है। ये देखकर पुलिस वालों को बहुत गुस्सा आता है। इस बार सचमुच में लाठी की मार लगती है। हे भगवान, सर मुझे मारिए मत, मुझे उसका चेहरा याद है पर पर पेंटिंग बनाना भूल गया हूँ। इस वजह से मैं पेंटिंग नहीं बना पा रहा हूँ। आप लोग अगर मेरे पास ऐसे ही खड़े रहेंगे तो मुझे टेंशन हो जाएगी। आप मुझे थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ दीजिए, मैं मैं दोबारा कोशिश करता हूँ सर। वो पेंटर बहुत सोचकर फिर से एक चित्र बनाता है। वो चेहरा बिल्कुल पुलिस वाले का चेहरा था। ये देखकर पुलिस वाला गुस्से में आ जाता है और जोर से मारता है। आखिर में पुलिस चित्रकार को दो दिन का समय देती है और कहती है, हम तुम्हें दो दिन का वक्त दे रहे हैं। इन दो दिनों में अगर तुमने चोर का सही चित्र बनाया तो ठीक है, वरना हम तुम्हारे ऊपर केस करेंगे कि तुम ही चोर हो। लाखों कोशिशों के बाद चित्रकार चोर का चित्र बनाता है और पुलिस को देता है। पुलिस उस चित्र की मदद से चोर को पकड़ती है और रविचंद्र का जो माल चोरी हुआ था उसे वापस करते हैं। रविचंद्र जी, आप इन बेकार के पेंटरों को यहां रखकर अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। इससे अच्छा है किसी होनहार चित्रकार को रख लीजिए। जी बेशक, धन्यवाद। एक बार रविचंद्र पेपर में ऐड देता है, चित्रकार की जरूरत है। ऐड देखकर बहुत सारे चित्रकार रविचंद्र के पास आते हैं।
सारे चित्रकारों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। मेरा एड्रेस देखकर आप सब इतनी दूर से आए हो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी एक ख्वाहिश है, बिना ब्रश के जो चित्र बनाएगा उसे ही मैं अपने पास नौकरी पर रखूंगा। ये बात सुनकर सारे चित्रकार बिना ब्रश के कैसे चित्र बनाएंगे, यही सोचकर वहां से चले जाते हैं।
मैं आपका एक छायाचित्र बना लूँगा।
सुभाष, तुम जैसे चित्रकारों की ही मुझे जरूरत है।
धन्यवाद। आप मुझे एक चिराग दीजिए।
ठीक है, ये लो। सुभाष चिराग को दीवार के पास रखता है और उसकी रोशनी बढ़ा देता है। उस चिराग में से आए धुएं से दीवार काली हो जाती है। सुभाष अपनी उंगलियों की मदद से रविचंद्र का एक चित्र उस काली दीवार पर बनाता है और रविचंद्र को बताता है। अरे वाह, तुम जैसे चित्रकार की ही मुझे तलाश थी। बिना रंग और ब्रश के तुमने मेरा इतना अच्छा चित्र बनाया। अगर मैं तुम्हें रंग और ब्रश दूं तो पता नहीं तुम कितना अच्छा चित्र बनाओगे। रविचंद्र राम को गले लगा लेता है और अपने पास नौकरी पर रख लेता है। तो दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाती है कि हमें हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करना चाहिए और आज की दुनिया तो वैसे भी स्मार्ट वर्क पे चलती है। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और यदि आप ऐसी ही और भी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।
बच्चों, आज मैं आपको सुनाने वाला हूं सोनू और मोनू की कहानी। सोनू और मोनू भाई हैं, लेकिन मोनू देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और सोनू इस बात को लेकर उसका खूब मजाक उड़ाता है। तो सोनू को सबक कैसे मिला, आप जानेंगे इस कहानी में। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक गांव में सुधा नाम की एक औरत रहती थी। उसके दो बेटे थे, सोनू और मोनू। सोनू बहुत ही खूबसूरत था, जबकि मोनू बहुत बदसूरत। ये बात सुधा को बहुत परेशान करती थी। सोनू जब भी बाहर खेलने जाता, उसके साथी उसे चिढ़ाते थे। कोई भी उसके साथ खेलता नहीं था, यहां तक कि सोनू भी नहीं खेलता था और कहता था,
तुम बहुत बदसूरत हो, तुम हमारे साथ मत खेलो।
भाई दिन ऐसे ही बीतते गए। सोनू और मोनू बड़े हो गए। एक दिन सोनू मोनू से कहता है,
तुम मेरे साथ बाहर मत आया करो, लोग मुझे चिढ़ा रहे हैं कि तुम मेरे सगे भाई हो या सौतेले।
मोनू बेचारा यह बात सुनकर बहुत दुखी होता था और अपनी मां से कहता,
माँ, मैं इतना बदसूरत क्यों हूँ?
मोनू की बात सुन के मां कहती है,
दुखी मत हो मोनू, ये सब तो प्रभु की लीला है। कृष्ण भगवान भी तो काले थे। तुम बुरे नहीं हो, तुम्हारा दिल बहुत साफ है। मेरे बेटे, तुम्हारे साथ हमेशा अच्छा ही होगा।
ये कहकर मां बेटे को गले लगाती है और फिर मोनू को मां सब्जी लेने के लिए बाहर भेजती है। जैसे ही मोनू बाहर निकलता है, तभी उसका पड़ोसी गिरधर कुछ काम से बाहर निकल रहा था और वो मोनू को देखकर कहता है,
हे भगवान, सुबह सुबह ये किसका चेहरा देख लिया? लगता है आज सबसे बुरा होगा।
गिरधर की ये बात सुनकर सोनू जोर जोर से हंसने लगा और मोनू से कहने लगा,
तुम्हें कोई पसंद नहीं करता, ऐसे जीने से तो अच्छा है मर जाना। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो ना जाने कब का मर गया होता।
मोनू बेचारा ये सुनकर बड़ा उदास हो जाता है और वो नदी की तरफ चल पड़ता है। रास्ते में मोनू को एक बूढ़ा आदमी दिखाई देता है जो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। मोनू उसके पास जाता है और उसे बैठने में मदद करता है। मोनू उस बूढ़े व्यक्ति से पूछता है, कौन हो तुम बाबा और यहाँ क्या कर रहे हो? वो बूढ़ा आदमी बोलता है, बेटा मैं दो दिन से भूखा हूं, मैंने कुछ भी नहीं खाया, कमजोरी की वजह से मैं अब चल भी नहीं पा रहा हूं। मोनू इधर उधर देखता है, तभी उसकी नजर पेड़ के नीचे बैठे हुए एक बाबा पर पड़ती है। उनके सामने कुछ फल रखे हुए थे और बाबा ध्यान में थे थे। मोनू ने बाबा को प्रणाम किया और चुपके से वहां से दो फल निकालकर बूढ़े आदमी को दे दिए। बूढ़ा आदमी मोनू को शुक्रिया अदा करता है। फिर मोनू को वो साधु बुलाते हैं। मोनू उस साधु से कहता है, दो दिन से उस बूढ़े आदमी ने कुछ भी नहीं खाया था, वो बहुत कमजोर हैं और खड़े भी नहीं हो पा रहे हैं। आप ध्यान में थे इसलिए मैंने आपको बिना बताए चुपके से दो फल ले लिए, मुझे क्षमा कीजिए। बाबा कहते हैं, मैं जानता हूं मोनू, तुम एक अच्छे इंसान हो, तुम्हारा हमेशा अच्छा ही होगा। मोनू कहता है, मेरा कुछ अच्छा नहीं होगा बाबा, मेरी बदसूरती की वजह से कोई मुझे पसंद नहीं करता और मेरी माँ भी मुझे हमेशा यही कहती है कि अच्छा ही होगा, पर मेरा कुछ अच्छा नहीं होगा बाबा। मोनू की बात सुन के साधु कहते हैं, माँ का कहा कभी झूठ नहीं होता बेटा, तुम्हारा हमेशा अच्छा ही होगा। तुम जाकर उस नदी में तीन बार डुबकी लगा के आओ। साधु की बात सुन के मोनू नदी में उतरता है। पानी में तीन बार डुबकी लगाकर बाहर निकलते ही वो सुंदर बन जाता है। मोनू अपने आप को पानी में देखकर चौंक जाता है और दौड़ते हुए बाबा के पास पहुंचता है और कहता है, बाबा चमत्कार हो गया, मैंने तो आपसे कुछ भी नहीं मांगा, फिर ये वरदान क्यों बाबा? वो साधु बाबा कहते हैं, तुम्हारा मन साफ है, तुम में कोई कपट नहीं, तुम हमेशा खुश रहो, ये मेरा वरदान है। मोनू इसके बाद खुशी खुशी घर लौटता है और रास्ते में गिरिधर मोनू को ढूंढते हुए आता है। गिरिधर मोनू को देखकर मोनू को पहचान नहीं पाता है और उसी से पूछता है, क्या तुमने मोनू को कहीं देखा? मोनू कहता है, अरे गिरिधर भाई, मैं ही मोनू हूं। गिरिधर कहता है, अरे ये क्या हुआ, तुम ऐसे कैसे बदल गए? मोनू सारी बात गिरिधर को बताता है।
चलो अच्छा हुआ, और मोनू मुझे माफ कर दो। सुबह मैंने तुमको बुरा भला कहा। तुम्हारे सामने आने की वजह से आज मुझे व्यापार में दुगना लाभ हुआ। तुम सचमुच में बहुत किस्मत वाले हो। इसके बाद मोनू भागता हुआ अपनी माँ के पास जाता है और उसको गले लगाता। मोनू की माँ मोनू को पहचान नहीं पाती। मोनू माँ के गले लगकर कहता है, माँ, मैं तुम्हारा राज दुलारा मोनू हूँ। माँ ये देखकर बहुत खुश हो जाती है। इधर सोनू ये सारी बातें सुनकर बिना कुछ सोचे समझे नदी के पास दौड़ता है। जाकर वो भी नदी में डुबकी लगाता है और नदी में डुबकी लगाते ही एक बूढ़े आदमी में बदल जाता है और कहता है,
अरे ये क्या हुआ मुझे? मैं इतना बड़ा कैसे हो गया? हे भगवान, मेरी मदद करो।
तभी वहां पर वो साधु बाबा आते हैं और कहते हैं, क्या हुआ सोनू, तुम इतने परेशान क्यों हो?
आप मुझे जानते हैं?
हाँ, मैं तुम्हें जानता हूं।
बाबा, मोनू इस नदी में डूबकर खूबसूरत हो गया तो मैं भी मोनू की तरह खूबसूरत बनने के लिए इस नदी में आया और मैं बूढ़ा हो गया बाबा।
मोनू बहुत साफ दिल का इंसान है और तुमने उसकी पूरी बात नहीं सुनी, बस लालच में आकर नदी में डुबकी लगाई। लालच की वजह से तुम्हें यह रूप मिला है। सोनू डरा डरा बाबा से कहता है,
बाबा, मुझे माफ कीजिए, मैं अब कभी भी लालच नहीं करूंगा और अपने भाई की इज्जत करूंगा। अब मैं जान गया हूं बाबा, बाहरी खूबसूरती से दिल की खूबसूरती बहुत बड़ी है। मुझे माफ कर दीजिए।
तुम्हें एहसास हो गया, यही बहुत है। एक काम करो, तुम फिर से पानी में डुबकी लगाओ। सोनू पानी में फिर से जल्दी से डुबकी लगाता है और वो पहले जैसा हो जाता है और बाबा का शुक्रिया अदा करता है। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि बाहरी खूबसूरती से बड़ी दिल की खूबसूरती है, तो दिल को हमेशा साफ और बड़ा रखें। ऐसी और मजेदार कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे मिलूंगा एक नई कहानी।